तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है Poco M6 Pro 5G mobile phone और साथ ही साथ जो है Infinix Note 30 5G mobile phone, दोनों का करेंगे कैमरा Comparison. इसमें आपको पोको में आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और इन्फिनिक्स का जो नोट 30 है इसके अंदर आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। तो दोनों में एक वैसे तो कंपेयर कुछ है नहीं, ये वाला ही आपका जीतने वाला है, लेकिन फिर भी हम कंपेयर कर लेते हैं आप लोगों की डिमांड पे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अगर वीडियो में नए हैं तो वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी चलते हैं हम वीडियो की ओर।
तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं, एक तरफ है हमारे पास Poco M6 Pro 5G mobile phone और दूसरी तरफ है Infinix Note 30 5G mobile phone. तो फटाफट हम आ जाते हैं फ़ोन के कैमरे के ऑप्शन में। तो फटाफट मैं दोनों का कैमरा जो है ऑन कर लेता हूं और दोनों का कैमरा ऑन करने के बाद हम फटाफट इसमें एक फ़ोटो वगैरह क्लिक कर लेंगे ताकि हमें पता चल सके कि कैसी क्या कैमरा की क्वालिटी आती है। तो दोनों में फ़ोटो के ऑप्शंस पे आ जाता हूँ, कुछ फ़ोटोज़ क्लिक कर लेते हैं। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं मैंने एक ही फ़ोटो क्लिक करी है। तो देख सकते हैं पोको की क्वालिटी पोको के अंदर और इन्फिनिक्स की क्वालिटी आप देख सकते हैं, क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, पर पोको के जो क्वालिटी है वो थोड़ी सी डल है, कलर्स वगैरह थोड़े कम है। और यहीं आप इन्फिनिक्स की क्वालिटी देख लीजिए तो इसके कलर्स काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस है, कलर्स की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी गई है। और पोको में देख सकते हैं कलर्स थोड़े कम है, लेकिन ठीक है, जो प्राइस रेंज में भी फ़र्क है दोनों मोबाइल फ़ोन के अंदर। आपका जो इन्फिनिक्स है वो आपको 15,999 का पड़ता है और पोको जो आपका है वो आपको 9,999 का पड़ा है ये मोबाइल फ़ोन। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कैमरा क्वालिटी तो ठीक ठाक है, ज़्यादा कुछ फ़र्क तो है, 108 मेगापिक्सल और 50 मेगापिक्सल के कैमरे में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क है, लेकिन कैमरा जो है प्राइस रेंज के हिसाब से सही कैमरा क्वालिटी दिख रही है। जूमिंग करने पे भी देख सकते हैं ज़्यादा फोटो वगैरह फट वगैरह नहीं रही है, जो फोटो है वो फट नहीं रही, कलर्स थोड़े से कम आ रहे हैं। बल्कि इसमें ए जो आपका जो इन्फिनिक्स है इसके अंदर आपको ए आई मोड मिलता है और पोको के अंदर आपको ए आई मोड पोको के अंदर भी मिलता है, पर आप उसे ऑन ऑफ नहीं कर सकते। और इन्फिनिक्स के अंदर आप ऑन ऑफ करके फ़ोटो क्लिक कर सकते हो। तो अब हम कुछ और फ़ोटोज़ क्लिक कर लेंगे ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ सके कि कौन से मोबाइल फ़ोन की क्वालिटी अच्छी है। लेकिन अगर आपको इन्फिनिक्स और पोको में कंपेयर करना है तो मैं बता दूं कि इन्फिनिक्स जो है उसकी जो क्वालिटी कैमरे की वो ज़्यादा ही हुई, क्योंकि वो 108 मेगापिक्सल है। लेकिन आपका जो पोको है वो भी कम नहीं है। और आप देख सकते हैं पोको के मैंने और भी फ़ोटोज़ क्लिक किए हैं तो पोको के अंदर भी ठीक ठाक क्वालिटी दे देता है 50 मेगापिक्सल का जो कैमरा है वो। इन्फिनिक्स के मुकाबले क्वालिटी थोड़ी सी कम है, लेकिन बढ़िया क्वालिटी है। मैं एक आध और फोटो क्लिक कर लेता हूँ, जैसे भी आप देख सकते हैं मैं फ्लावर की या पत्तों की फ़ोटोज़ क्लिक कर लेता हूँ। फोटो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं क्या क्वालिटी आती है। तो ये जो हमारा जो इन्फिनिक्स है इसके अंदर कलर्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, निखर के कलर आ रहा है, और जो पोको है उसके जो कलर्स हैं वो थोड़े से डल हो रहे हैं। तो मेरे हिसाब से तो आपका जो है इन, जो इन्फिनिक्स है वो प्राइस के हिसाब से भी हर चीज़ के मामले में अच्छा है, महंगा भी है, लेकिन कैमरे के मामले में भी महंगा है।
और जो पोको है उसके अंदर पोर्ट्स भी काफ़ी कम दिए गए हैं। पोको के मुकाबले इन्फिनिक्स ज़्यादा बेहतर मोबाइल फ़ोन है और प्राइस रेंज के हिसाब से देखें तो पोको भी कहीं कम नहीं है, पोको भी बराबर टक्कर दे रहा है, क्योंकि दस हज़ार रुपये का आपको पोको मिलता है और आपका जो पंद्रह सोलह हज़ार रुपये का इन्फिनिक्स मिल जाता है। तो दोनों की क्वालिटी, कैमरा क्वालिटी मैं बता दूं, 108 मेगापिक्सल की कैमरा क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लगी मुझे।
तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Poco M6 Pro 5G mobile phone या Infinix Zero 5G mobile phone, दोनों में से किसका कैमरा अच्छा था। जहाँ तक मैं बताऊँ 108 मेगापिक्सल का कैमरा काफ़ी ज़्यादा बेहतर था, पर इसका प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है और इसका जो प्राइस है दस हज़ार है, ये आपको सोलह हज़ार रुपये में मिल जाएगा। अभी अगर आप देखें तो पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे इसकी प्राइस है, तो वो आपको मिल जाएगा और ये आपको दस हज़ार रुपये का मिल जाएगा, दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का। तो इस हिसाब से, तो प्राइस के हिसाब से अगर आपका बजट कम है तो आप बिल्कुल पोको पे जा सकते हैं, वो भी बढ़िया फ़ोन है। और अगर आपका थोड़ा सा बजट इंक्रीज़ करना है तो आप Infinix Note 30 5G mobile phone भी ले सकते हैं। बाकी आपको कौन सा कैमरा अच्छा लगा वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। भारत।